जी तो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद आप सब खेरियस से होंगे कुकरी एंड ब्यूटी टिप्स में आपको मैं वेलकम करती हूँ आप इस वकत मौझूद हैं साइमा के साथ और आज हम बनाने जारे हैं वेंगन का भड़ता जिसके लिए हमें चाहिए होगा वेंगन एक मैने लिए हैं तीन बड़े वेंगन इस तरह के उसमें जाएगा एक चमच लाल मिर्च आदी चमच काली मिर्च आदी चमच जाएगी हल्दी जाएगी एक चमच नमक जाएगा बाकी कम्याँ जादा आप कर सकते हैं इसके इलावा सूका धनिया है एक चमच पिसावा और जीरा जो है वह भी पिसावा एक चमच इनको मैंने भूल लिया था इक अधद की प्याज जाएगा बड़ाओ ला एक चमच अध्रक रस्ता पिख लिये 3,000 हारी मरिचे इसको बारी चॉक कर लिये और इंपिका पानी जाएगा दो के दो से तीन चमच है तौ आई स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लाह रवन वही यह देखें इस तरह से जलाने इस त बैंगन को भूजा डिक जला लिया हुआ, तक रा की तय 스타 हो जाएंगे जलने के Bak, यह इसका फानी में पानी डालकर शो एक बेंगे यह बेड़गे, इस तरह करते है हमने लहिसल करते हरें पर प्रणी जला दे पानी में उतार दे जाना हुआ जी छिलका मैंने ताड लिये इस तरह हमने इसको मैश कर लिये अब देनी है पतीली, पतीली में हम डालेंगे और प्यास हम डाल करेंगे अच्छा हमने इसको डाइक ब्राउन करना है बहुत जादा नहीं करना चीटो वीवर्स प्यास हमारा हलका बाउन होके है अब मैं इसमें डाल दोगी अब मैं इसमें डाल दोगी यह जा रहे हैं टेमाटर और हमारी हरेंचेंग वीवर्स मैं शुक्रियादा करना चाहते हूं उन लोगों का जो मुझे मेरे चैनल को सब्सक्वाइब कर रहे हैं अर मेरि वीडियो को लाइक 50 कर रहे मिलता है दो आप लोगों का सपोर्ट हमें मिलता है तो हम अच्छी सब बड़ियो बनाने की कोशिश करते हैं तो आप बस मुझे इसी तरह सब्सक्राइब किया करें लाइक करें और जाता से जाता वीडियो को शेयर करें तो अब मैं इसमें डाले मसाले जा रहे हैं तमाम मसाले थोड़ी देश को भीनें हैं कि माटन हमारा जारा सौफ हो जाएगा थोड़ा पानी छोड़ेगा इसमें एक फिर भी कर देंगे हम बैंगन इसे हमने मैश किये में खाने में बहुत अच्छा जाएका उता है इसका जबदर्द दिश बनती है मसाले में हमारा तमाम भुन गया है अब इसमें दल गया यह बैंगन जो हमें मैश किया रहे थे मसाले के साथ हम मिक्स करेंगे मसाले में हमारा हल्दी, सुका धनिया, जीरा, नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च शामिल है टेमाटर और हरु मर्चें इसमें डाली है इस तरह हम स्कुल भून एंगे और अब मैं डालेंगे इसमें इमली कप पल्प मुठ डालके में दस मिनाट इसको रख दूँगी धक कर यह चला गया हमारा इमली कप पल्प इसको गवर कड़िया 10-15 मिन के लिए फ्लेम को हम हलका रखेंगे यह सिब हम इसको दम दे रहे हैं उसके बाद हमारा भरता जो है बहेंगन का वो रड़ी हो जाएगा जी फ्रेंग दस मिनाट गुजर चुके हैं यह देखें बरता हमारा रेडी हो गया है वाइल जो है बिल्कुल अलालक हो गया है अब मैं इसको डेशा आउट करती हूं तो यह देखें वीवर्स हमारा जबरत सा भेंगन का भरता रेडी हो चुका है और आप इसको चाहें तो तंदूर की रोटी घर की रोटी के साथ खाएं और मज़र उनाएं मेरे चैनल को याद दखिएगा चैनल का नाम है कुकरी अन ब्यूटी टिप्स और जादा से जादा सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी थैंक यू